हेलो फ्रेंड्स, आप सबों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, झारखंड के स्वतंत्रता सेनानियों में स्वतंत्रता के जो क्रांतिकारियों में से हम बहुत सारी जानकारी देख लिए थे। आज इसी में देखने वाले हैं तेलंगा खड़िया के बारे में, और यह भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनका रोल जो है झारखंड के स्वतंत्रता संग्राम में या भारत के स्वतंत्रता संग्राम में बहुत ज़्यादा है। तो चलिए इसके बारे में हम लोग पूरे अच्छे तरीके से देखते हैं, और जो पिछले वीडियोज़ को नहीं देखे हैं वो पिछले वीडियोज़ को जाकर के देख सकते हैं। वहाँ पर भी ऐसे ही कुछ क्रांतिकारी या वीर शहीद स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में दिया गया है। और जो चैनल में नया है वह चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए हम लोग तेलंगा खड़िया के बारे में पूरी जानकारी को देखते हैं। तो वीर आदिवासी तेलंगा खड़िया का जन्म 9 फरवरी 1806 को वर्तमान के झारखंड राज्य के गुमला जिले के सिसई थाना क्षेत्र के मुरगू गांव में हुआ था। तो यहाँ पर जो आदिवासी वीर तेलंगाना तेलंगा खड़िया थे उनका जन्म 9 फरवरी 1806 को वर्तमान के झारखंड राज्य के जो गुमला जिला है और उसी गुमला जिले के सिसई थाना क्षेत्र के मुरगू गांव में हुआ था। तो यहाँ पर इनका जो डेट ऑफ बर्थ है और गुमला जिले के सिसई थाना क्षेत्र का मुरगू गांव, ये ध्यान में रखना है। ये खड़िया आदिवासी साधारण कृषक थे और ये साधारण आदिवासी किसान थे, कृषक थे। ये खेतीबाड़ी अपना करते थे और जीवन यापन करते थे। इनके पिता का नाम ठुइया खड़िया और माता का नाम पेती खड़िया था। पेती या पेतो। तो इनके पिता का नाम टुइया खड़िया और माता का नाम था पेतो या पेती खड़िया था। साथ ही साथ इनकी पत्नी का नाम रतनी खड़िया था और इनके पुत्र का नाम जोगिया खड़िया था। तो यहाँ पर इनकी पत्नी का नाम रतनी खड़िया और पुत्र का नाम जोगिया खड़िया था। तो यहाँ पर इनके पिता, माता, पत्नी और पुत्र के नाम दिया हुआ है, तो आपको यहाँ पर इसको भी याद करना है। तेलंगा खड़िया को सरना धर्म में अटूट विश्वास था और खड़िया भाषा में वीर, साहसी और अधिक बोलने वाले को तेबलंगा कहते हैं। तो संभवतः इसी से इनका नाम तेलंगा पड़ गया था। तो दोस्तों, तेलंगा खड़िया का जो धर्म था सरना धर्म, उनमें इनका बहुत विश्वास था, अटूट विश्वास था। और खड़िया भाषा में इनके जो खड़िया आदिवासी है उनमें खड़िया भाषा में जो लोग वीर होते हैं, साहसी होते हैं, अधिक बोलने वाले होते हैं, उनको खड़िया भाषा में तेबलंगा कहते हैं। और माना जाता है यह संभव है कि इसी तेबलंगा से ही इनका नाम तेलंगा पड़ गया है। इनके दादाजी सिरू खड़िया धार्मिक, सरल तथा साहित्य विचार के व्यक्ति थे। और इनके जो दादाजी थे सिरू खड़िया जिनका नाम है, वे धार्मिक, सरल तथा साहित्यिक विचार के व्यक्ति थे।
किसान होने के साथ साथ ये अस्त्र शस्त्र चलाना भी जानते थे तथा अपने लोगों को इसकी शिक्षा भी देते थे। तो दोस्तों, ये तो किसान थे तो इनका शरीर हट्टा कट्टा बलवान तो था ही, और ये उसके साथ साथ में अस्त्र शस्त्र भी चलाना जानते थे और लोगों को अस्त्र शस्त्र चलाने में ये मदद भी करते थे, उनको शिक्षा भी देते थे। तेलंगा खड़िया ने अंग्रेजों, जमींदारों तथा अन्य व्यापारियों से लड़ने हेतु, अत्याचारियों से लड़ने हेतु गुमला के आसपास के लोगों में अपना संगठन बनाया था, जिसे ये जूरी पंचायत कहते थे। तो उस समय पूरे झारखंड में, पूरे भारतवर्ष में अंग्रेजों का राज था, जमींदार लोग मनमाना कर रहे थे और अत्याचारी लोग भी बहुत सारे अत्याचार कर रहे थे। तो उन लोगों से लड़ने के लिए तेलंगा खड़िया ने जो गुमला के आसपास या फिर गुमला के गांव के लोगों को अपना संगठन में शामिल किया था, वे अपने संगठन बनाए थे और इस जो संगठन है उसका नाम इन्होंने जूरी पंचायत रखा था या फिर उस संगठन को जूरी पंचायत कहा जाता था। उन्होंने खड़िया समाज को संगठित कर संगठ अंग्रेजों के विरुद्ध अठारह सौ उनपचास पचास में विद्रोह आरंभ कर दिया। इनके विद्रोह से अंग्रेज डर गए और फिर सतर्क हो गए। तो दोस्तों, उस समय खड़िया समाज को संगठित करने के बाद में इन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध में 1849 और 1850 में विद्रोह आरंभ कर दिया अंग्रेजों के खिलाफ। इसके अचानक विद्रोह से ही अंग्रेज लोग डर गए और फिर इनके खिलाफ सतर्क भी हो गए। तो उस समय जो तेलंगा खड़िया थे, इतने ज़्यादा अत्याचारी, दमनकारी, जमींदार और अंग्रेज़ों के खिलाफ में अपना संगठनों के साथ साथ इन्होंने विद्रोह प्रारंभ कर दिया था। तो इतने वीर थे ये। एक दिन जब तेलंगा खड़िया बसिया थाना के कुम्हारे ग्राम में जूरी पंचायत के सदस्यों के साथ सभा कर रहे थे तो अंग्रेजों ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया और कलकत्ता भेज दिया और वहाँ पर कई वर्षों तक जेल में रहे। तो दोस्तों, जूरी पंचायत में ये एक दिन तेलंगा खड़िया बसिया थाना के कुम्हारे गांव में जूरी पंचायत के सदस्यों के साथ में अपना सभा कर रहे थे, वहाँ पर प्लान बना रहे थे अंग्रेजों के विरुद्ध में क्या करना है, नहीं करना है, कैसे इन अत्याचारियों को भगाना है। तो ये सभा कर रहे थे, उसी समय अंग्रेजों लोग इनको गिरफ्तार कर दिया और सीधे कलकत्ता भेज दिया गया इनको, और वहाँ पर ये बहुत सालों तक जेल में रहे। अठारह सौ उनसठ में उन्हें जेल से रिहा कर दिया गया। तेलंगा फिर से अपने कार्य में जुट गए। तो दोस्तों, कलकत्ता में भेज देने के बाद में कई सालों तक वह जेल में रहे। इसके बाद उन्हें अठारह सौ उनसठ यानी 1859 में वहाँ से इनको रिहा कर दिया गया। उसके बाद फिर से तेलंगा ने वही अपना पुराना काम को ही शुरू किया कि अंग्रेज़ों को, दमनकारियों को, अत्याचारियों को कैसे भगाना है, कैसे मुक्त करना है और कैसे स्वतंत्र होना है, इस काम में फिर से जुट गए।
वे गुमला और आसपास के गांव में घूमते, लोगों को अंग्रेजों को भगाने की तरीका बताते, तीर चलाने सिखाते, लाठी चलाने और गदा चलाने का भी प्रशिक्षण देते थे और साथ ही साथ में अंग्रेजों के खिलाफ हथियार उठाने के लिए भी प्रेरित करते थे। तो दोस्तों उस समय इतना ज़्यादा अन्याय था कि लोग अपना स्वतंत्रता को ही भूल गए थे, अपनी आज़ादी को भूल गए थे। तो इसी कारण से तेलंगा खड़िया गुमला जिला या फिर गुमला थाना क्षेत्र या फिर गुमला के आसपास के गांव में घूमते थे, लोगों को अंग्रेज़ों को भगाने का तरीका बताते थे, साथ ही साथ में तीर चलाने के लिए सिखाते थे और लाठी गदा चलाने का भी प्रशिक्षण देते थे और लोगों को अंग्रेज़ों के खिलाफ हथियार उठाने के लिए प्रेरित करते थे। अगर प्रेरित हो जाते तो फिर इनका संगठन जो था, जूरी पंचायत जिसको कहते हैं, वह भी और मजबूत होता। तो इसी कारण से ये लोगों में लगातार घुलते मिलते थे और गांव में घूमते थे। 23 अप्रैल 1880 में सीसई स्थित अखाड़े में सुबह सुबह जब उन्होंने प्रशिक्षण शुरू करने से पूर्व प्रार्थना करने के लिए सिर झुकाया तो निकट के एक झाड़ी में छुपे बोधन सिंह नामक एक व्यक्ति ने उन्हें गोली मारकर हत्या कर दी। तो दोस्तों 23 अप्रैल 1880 यानी 23 अप्रैल 1880 में सीसई स्थित एक अखाड़े में सुबह सुबह जब इन्होंने प्रशिक्षण करने से पहले प्रार्थना करने के लिए अपना सिर को झुकाया तो उसी पास में एक झाड़ी में बोधन सिंह नाम का आदमी छिपा हुआ था, तो उन्होंने वहीं से गोली मार करके इनकी हत्या कर दी। तो डेट है 23 अप्रैल 1880 और स्थान है सीसई के एक अखाड़े में। तो यहाँ पर ये चीज़ को भी जानना है, ध्यान में रखना है। और जो आदमी इनकी गोली मारकर हत्या कर दी उनका नाम है बोधन सिंह। तो यहाँ से भी इनको ध्यान रखना है अच्छी तरीके से। उनके शिष्यों ने उनके शव को कोयल नदी पार कर गुमला के सोसो टोली के एक टाण में दफना दिया और आज यह स्थल तेलंगा तोपा टाण के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों जैसे ही वह बोधन सिंह नाम के व्यक्ति ने उन्हें गोली मार दी तो वहाँ पर उनके जो शिष्य थे, जो लोग थे, वे लोग उनके शव को उठा करके कोयल नदी पार करके गुमला के सोसो नीम टोली का एक टाण है, उस जगह का नाम है सोसो टोली, सोसो नीम टोली के, तो वहीं एक टाण में दफना दिया। और आज यह जो शव स्थल है उनका, ये जो स्थल है शहीद स्थल है, उनको तेलंगा तोपा टाण के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार तेलंगा खड़िया शहीद हो गए और झारखंड का एक वीर सपूत अपने देश के लिए, अपने मातृभूमि के लिए शहीद हो गया। तो इन सारे शहीदों को सत सत नमन, क्योंकि इन्हीं के बदौलत आज हम स्वतंत्रता पूर्वक जी रहे हैं, अंग्रेज़ों से हम लोग मुक्त हो गए हैं। तो इनका जो योगदान है उसको भूलना नहीं चाहिए और इनको हमेशा सम्मान करना चाहिए, सम्मान इनको हमेशा मिलना ही चाहिए। तो उस वक्त जितने भी अंग्रेज थे, जितने भी दमनकारी थे, ज़मींदार थे, उनके विरुद्ध में हर जगह से ही क्रांतिकारी हुए, विद्रोही हुए, बहुत सारे विद्रोह हुए, तो इनमें इन क्रांतिकारियों का बहुत ही योगदान है। तो दोस्तों यहाँ पर तेलंगा खड़िया के बारे में जितनी भी जानकारियाँ थी, जहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, उन सारी चीज़ों को मैं बता दिया हूँ। उनका डेट ऑफ बर्थ, कहाँ पे शहीद हुए, उनके माता पिता, पत्नी और पुत्र का नाम, और कहाँ पर हुए जूरी पंचायत करते थे, उन सब सारी चीज़ों को बता दिया हूँ। तो यहाँ पर सारे के सारे इम्पोर्टेंट हो जाती है, तो आपको इस सबको आसानी से याद करते हुए, ध्यान में रखते हुए चलना है। और जो चैनल में नया है वह चैनल को सब्सक्राइब जरूर से ज़रूर कर लें, ताकि उनको इस प्रकार की वीडियोस मिलती रहें। Thank you दोस्तों।